So what's up guys, welcome to financial funda. मेरा नाम है Shivam एंड मार्केट की सिचुएशन जो अभी चल रही है वो मैं थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। आप लोगों को पता ही होगा आज रशिया ने जो है यूक्रेन पे अटैक किया है एंड इस पूरे सिस्टम में रशिया की मार्केट जो है 45% से गिरी है। इंडिया में अगर इंडेक्सेस हम देख लें तो ऑलमोस्ट 5% हम डाउन चल रहे हैं। इंडिया ने one of the largest drops, tenth largest market का ड्रॉप जो है आज यहाँ पे देखा है, ऐसा बोला जा रहा है। एंड ओवरऑल अगर हम निफ्टी 50 देखें, नेक्स्ट 50 देखें तो सारी जो कंपनीज है, फॉर एग्जांपल टाटा ऑलमोस्ट यहाँ पे वाट लग गई है पूरी। बाकी का भी अगर आप H D F C bank वगैरह जो बड़े जायंट्स हैं इंडिया के उनको भी देखो तो वो भी छः छः परसेंट सात सात परसेंट यहाँ पे नीचे हैं। एंड ओवरऑल पूरी की पूरी जो ग्लोबल इकोनॉमी है वो थोड़ी सी तहस नहस आज हो गई है। एंड आपको पता ही होगा अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो ये सारे जब सिचुएशंस आते हैं, ऑफकोर्स ये बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट है, वॉर है, this is definitely not a good thing. बहुत सारे लोगों की जो जान है ऑलरेडी हम लोगों को जो नंबर्स मिल रहे हैं it is ridiculous what is going on, ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए आज स्पेशली 2022 में। पर अब जो हो रहा है उसमें भी अगर आप देखो तो हिस्टोरिकली वॉर्स के बाद या ऐसे बड़े मार्केट क्रैशेस के बाद जो है सबसे बड़े पंप्स आए हैं, सबसे बड़े बुल रन्स आए हैं, एज वेल एज जो नई चीज़ें हैं वो यहाँ पे ईजाद की गई हैं, नए तरीके ईजाद किए गए हैं काम करने के। सो because ऐसी सिचुएशन में जो है ह्यूमैनिटी का वर्स्ट हमें देखने को मिलता है एंड because हमें ह्यूमैनिटी का वर्स्ट देखने को मिलता है, वहाँ से फिर कुछ लोग उसका उसमें से लेसन्स लेके उस पर काम करना स्टार्ट करते हैं। तो आने वाले टाइम में जो है हमें बेटर ह्यूमैनिटी एक थोड़ा देखने को मिल सकती है। नाउ मार्केट को नेविगेट कैसे किया जाए? So first of all I think the market is very very dangerous right now, तो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल है। तो जो ट्रेडर्स हैं, मैंने क्रिप्टो वाले चैनल पे भी सुबह बात की, जो ट्रेडर्स हैं बिल्कुल बच के रहें, प्रेफरेबली ट्रेड मत लें बिकॉज कुछ पता नहीं अभी सिचुएशन कहाँ कैसे होने वाली है। थोड़ा बहुत बाउंस आएगा, ओ जा रहा है जा रहा है और फिर बैम वापस नीचे जा सकता है। प्लीज़ ध्यान रखें इस चीज़ का, नंबर वन। नंबर टू, जो अच्छे कंपनीज हैं, बहुत ही अच्छी कंपनीज जिनकी मैनेजमेंट ऑनेस्ट है, जो कंसिस्टेंटली पिछले 10 साल से रिजल्ट्स ला रहे हैं एंड 10 साल 15 साल से जो कंपनीज रिजल्ट ला रही हैं, आप एक चीज़ नोटिस करो, वो लोग ऑलरेडी ऐसी सिचुएशंस में से गुजरे हैं, 2020 में से गुजरे हैं, 2008 में से गुजरे हैं, राइट। तो they've sustained their growth, right. तो वो कंपनीज अच्छी मैनेजमेंट, जिनकी मैनेजमेंट यहाँ पे अकाउंट्स में खपला नहीं करती, that is going to be great investments for the long run. ये पूरे फेज में अभी मुझे पता नहीं है कब मार्केट बॉटम करेगी, किसी को पता नहीं है बिकॉज यहाँ पे वॉर का सिचुएशन है, नोबडी रियली नोज कि उसके बाद भी कितना टाइम लगेगा रिकवरी को। पर यहाँ पे जब मार्केट बॉटम ना भी कर रही हो तो डीसीए करने के लिए अच्छा टाइम ये होता है यूजुअली। तो अगर हम वैसे देखें इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए या सोचने वाले पर्पसेस के लिए, यहाँ पे crashes provide great buying opportunities. अभी बाइंग अपॉर्चुनिटीज जैसा कि मैं आपको बोला ग्रेट मैनेजमेंट एंड ये सब का एंगल देखा जाए तो यहाँ पे ज़्यादा अफेक्ट होने वाली कंपनीज हमें कौन सी दिख सकती हैं। एक मैं बहुत अच्छा अगर आपको एग्जांपल दूं तो ऐसी कंपनी जिनका रशिया के ऊपर बिजनेस ज़्यादा डिपेंड करता है या रशिया के साथ अच्छे स्ट्रॉन्ग टाइज हैं एंड उनका जो आना जाना है, चाहे उनका रॉ मटेरियल है चाहे उनका एक्सपोर्ट है, इसका बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल है तो बर्जर पेंट्स हो सकता है, राइट। तो बर्जर पेंट हो सकता है कि यहाँ पे वॉर वाला सिचुएशन क्लियर हो जाए, पर जो क्वार्टरली रिजल्ट्स आते हैं उसमें यहाँ पे उनका पूरा का पूरा जो रिजल्ट है, ऑफकोर्स सारी कंपनीज का अफेक्टेड होगा बट उनका शायद थोड़ा सा ज़्यादा हो, राइट। वो एंगल आपको थोड़ा सा मैक्रो इकोनॉमिक एंगल आपको देखना पड़ेगा, कौन सी कंपनीज हैं जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाली साइड पे थोड़ी ज़्यादा हैं, स्पेशली जो रशिया वाला रूट है वहाँ पे थोड़े ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे सैंक्शंस लगे हैं। अभी इंडिया ने एक्सप्लिसिटली सैंक्शन सेटअप नहीं किए हैं, बट जैसे यूएस ने सैंक्शन लगाया है वैसे उसकी वजह से यहाँ पे उनका थोड़ा सा बिजनेस जो है शॉर्ट टर्म में उनके रेवेन्यू नंबर्स ग्रोथ जो है अफेक्ट होगा, एंड वो ग्रोथ जब अफेक्ट होगा तो मार्केट यहाँ पे उनका परफॉर्मेंस यहाँ पे रिजल्ट हमें रिफ्लेक्ट करेगी। एंड आपको पता ही है मार्केट कभी पॉइंट टू पॉइंट बात नहीं करती, मार्केट या तो ज़्यादा गिरती है इंट्रिंसिक वैल्यू से या ज़्यादा बढ़ती है, तो वो हमें अच्छे बाय और अच्छे सेल अपॉर्चुनिटीज़ दे सकते हैं डिपेंडिंग ऑन आप शॉर्ट टर्म में हो या लॉन्ग टर्म में हो, right. So there are great companies, right, जो आपको अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे दे सकते हैं। तो अपनी आंखें खुली रखें, अपना फंडामेंटल्स का रिसर्च अच्छा करें एंड कुछ भी हो जाए मार्केट में एकदम आंख बंद करके ट्रेड, यूट्यूबर्स की बात सुन के ट्रेड, ये सब तो मत करें। Second is whatever amount you want to put in, आपको ध्यान देना है जो भी अमाउंट आप इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो उसको दस पार्ट में डिवाइड करें। मैं नॉर्मली बोलता हूँ तीन से चार पार्ट में डिवाइड करके उसको एसआईपी की तरह करें, पर आज मैं बोल रहा हूँ दस पार्ट बिकॉज ये सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा वियर्ड है। तो दस को आप दस हफ्ते में डिवाइड करते हैं, राइट। अगर एक लाख इन्वेस्ट करने वाले तो दस हज़ार हर हफ्ता इन्वेस्ट करते हैं, हर महीना इन्वेस्ट करते हैं, वो आपके ऊपर है that you have to see because market बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल है। तो इसको, ये पूरे वीडियो को फाइनेंशियल एडवाइस ना समझते हुए उल्टा इसको एक रिसर्च एंड एजुकेशनल एडवाइस वाले एंगल से अगर आप सोचें एंड आप इस पर काम करें तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे फ़ायदा होने का चांस है बिकॉज आप मार्केट को थोड़ा कंपेरेटिवली अच्छे से नेविगेट कर पाएंगे। Do not try to find the top, do not try to find the bottom, वो नहीं कर सकता कोई, राइट right? अगर आपको पता है कि आप बॉटम नहीं ढूंढ सकते तो आपका अप्रोच थोड़ा अलग होगा, आपका अप्रोच जो है वो डॉलर कॉस्ट एवरेज या रूपी कॉस्ट एवरेज वाला होगा, which is going to usually in the long run provide great results. Best case scenario ऐसे टाइम में होता है index funds, mid cap funds, right, they end up doing much better क्योंकि आपका जो रिस्क है थोड़ा डाइवर्सिफाइड होता है इंस्टेड ऑफ इंडिविजुअल स्टॉक्स, क्योंकि इंडिविजुअल स्टॉक्स में कंपेरेटिवली थोड़ा सा रिस्क आपको अभी ज़्यादा मिलेगा ऐसे सिचुएशन में। That is also something that you can look at.
And that's all guys, ये मैं क्विक आप लोगों के साथ अपडेट शेयर करना चाहता था। बाकी आप लोगों को पता ही है सोशल मीडिया पे, Twitter वगैरह पे अपने अपडेट्स रेगुलरली आते हैं, सो स्टे ट्यून्ड। एंड अगर आप चैनल पे सब्सक्राइब नहीं है गाइस, financial funda चैनल पे ज़रूर सब्सक्राइब करें। स्टॉक मार्केट्स, फंडामेंटल रिसर्च, पैसा कैसे बनाया जाए, कैसे बढ़ाया जाए, कैसे बचाया जाए, सब चीज़ों की इस चैनल पे हम बात करते हैं। तो डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग एंड जाते जाते लाइक बटन पे मुक्का ज़रूर मारें। This is Shivam from financial funda. मैं मिलूंगा गाइस आप लोगों को अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।